नमस्कार बच्चों कैसे हो आप सब आज हम कक्षा दो की हिंदी की पुस्तक रिमजिम का पाठ नौ बुल-बुल पढ़ेंगे बच्चों क्या आपको पक्षी पसंद हैं आपने अपने आसपास जो है बहुत तरह तरह के पक्षी देखे होंगे जैसे की तोता, मैना, बुल-बुल, कवव, मोर है न तो आप इन सभी पक्षियों की पहचान कैसे करते हो आप जो है इनका रंग रूप देखते हो, इनकी बनावट देखते हो है न तो हर पक्षी की कोई न कोई पहचान जरूर होती है ठीक है, तो जैसे आपके घर में आपके मम्मी की, आपके पापा की, आपके भाई बहनों की हर किसी की अलग-अलग बनावट है जिससे आप पहचान सकते हो कि ये मेरे मम्मी है, ये पापा, ये भाई है, ये मेरा फ्रेंड है, है न तो ऐसे ही आप अलग-अलग पक्षियों को भी जो है उनकी बनावट और उनके रंग रूप से पहचान सकते हो आज इस पाठ के अंदर भी हम यही सब पढ़ने वाले हैं पातो पाठ का नाम है बुल-बुल तो इस पाठ में हम बुल-बुल के बारे में पढ़ेंगे जो है जानकारी दी गई है और इसमें बताया गया है कि बुल-बुल की पहचान हम कैसे कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं कि क्या है इस पाठ के अंदर बुल-बुल बुल-बुल को बच्चों English में हम नाइट एंगल भी कहते हैं क्या तुमने कभी बुलबुल देखी है तो बच्चों बताईए क्या आप सबने कभी बुलबुल देखी है आप लोगों ने देखी भी होगी और बहुत से बच्चों को पता भी होगा कि ये बुलबुल है और शायद कुछ बच्चे ऐसे भी होगे जिनको नहीं पता होगा कि बुलबुल कैसी होती है तो अगर आपको नहीं पता कि बुलबुल कैसी होती है तो चलिए देखते हैं इस पाठ के अंदर कि क्या क्या जानकारी दी गई है और फिर पाठ के अंत में आप मुझे बताना कि जो जानकारी इसमें बुलबुल के बारे में दी गई है उस जानकारी के बारे में पता करकर क्या आप अपने आसपास जो पक्षी हैं उनमें से बुलबुल को पहचान सकते हैं जो चलिए देखते हांगे बुलबुल को पहचानने का एक सरल तरीका है तो जो बुलबुल होती है उसको पहचानने का एक बहुत ही easy तरीका होता है सरल का मतलब क्या होता है easy, आसान तो एक बहुत ही आसान सा तरीका है जिसकी help से आप बुलबुल को पहचान सकते हो यदि तुम्हें कोई चड़िया तेज आवाज में बोलती हुई मिले तो उसकी पूँच को तो जो बुलबुल होती है वो ऐसी चड़िया होती है जो काफी तेज आवाज में बोलती है ठीक है तो यानि कि अगर आपके आसपास कोई तेज आवाज में बोलती हुई चड़िया दिखे तो हो सकता है कि वो बुलबुल हो तो ऐसी अगर आपको कोई चिडिया दिखती है तो आपको क्या करना है आपको उसकी पूँच को देखना है ठीक है उसकी पूँच यानि उसकी जो टेल है ये जो चिडिया है चिडिया का ये वाला जो हिस्सा है इसको हम कहते है टेल ठीक है यदि पूँच के नीचे वाली यह है यह तो पूछ क जो नीचे वाला हिस्सा है? अगर वह लाल है यहां पर देखिए आपको छोड़ सा जो हिस्सा है जो पूछ के नीचे है वह कैसे रंगा नजर आ रहा है लाल रंगा तो यह अगर आपको चिन यानि किसी भी पक्षी के पूछ के नीचे आपको इस तरीके से लाल रंग दिख जाए पूँच वाले हिस्से पर तो समझ लेना कि वो जो पक्षी है वो क्या है वो बुल-बुल है जब वह उड़े तो पूँच का सिरा भी ध्यान से दिखना और जब वो पक्षी उड़े तो आपको पूछ का सिरा, सिरा क्या होता है बच्चो? एंड, टीक है? जो सबसे last वाला पाट होता है जो सबसे अंतिम भाग होता है ठीक है? उसको हम कहते हैं सिरा तो आपको क्या करना है? कि आपको जो पक्षी देखना है, जिसको अगर आपने नीचे का हिस्सा देखा उसकी पूँच की और वो red है तो आप समझ जाओगे बुल-बुल है ठीक है और जब वही पक्षी उड़ेगा ठीक है तो आपको क्या करना है कि उसकी जो पूँच है उसकी पूँच का जो सिरा है end है तो देखो आपको पता है ये इसकी पूँ ठीक है पूँच का end part ये है है ना पूँच का सबसे जो निचला हिस्सा है सबसे जो end वाला पार्ट है सबसे last वाला जो पार्ट है जो बल्कुल bottom में है ठीक है तो उस हिसों को आप जो ए देखेंगे अगर उस हिस्से में आपको जो है सफेद रंग के दिखाए दे जाये त हिस्सा ठीक है तो वो क्या होती है बुल बुल ठीक है तो यहां पे भी आप देख सकते हो कि इसकी जो पूँच है उसका जो सबसे लास्ट वला पार्ट है वो थोड़ा सा पार्ट जो है वो कैसे रंग का है वाइट देखिए बाकी इतना पार्ट तो यह सारा रेड है लेकिन थोड़ा सा जो पार्ट है जो नीचे की तरफ है यह कैसा है वाइट कलर का तो बुल बुल की पूँच के सिरे का रंग सफेद होता है तो जब आप उसकी पूँच का सिरा देखोगे तो उसका रंग जो है कैसा होता है सफेद उसका बाकी शरीर भूरा और सिर का रंग काला ह और जो बुलबुल होती है उसकी जो बॉडी है ठीक है इसका पूरा शरीर है उसके शरीर का रंग भूरा होता है ठीक है आप यहाँ पर देख सकते होगी इसका रंग कैसा है इसके शरीर का रंग भूरा है लेकिन उसका जो सिर होता है सिर का रंग काला होता है तो देखिए यह तो क्या पहचान हमें पता लगी कि अगर कोई चिडिया बहुत तेज अवाज में बोलती है तो हो सकता है वो बुल बुल हो फिर आप क्या चेक करोगे आपको अगर कोई चिडिया तेज अवाज में बोलती होई नजर आती है तो आप उसकी पूँच का जो नीचे का हिस्सा हो है तो वो बुल बुल हो सकती है फिर आप क्या चेक करोगे फिर आप चेक करोगे कि जो पूच के नीचे का हिस्सा है सबसे एंड वाला जो पार्ट है पूच का ठीक है वो एंड वाला पार्ट वाइट होना चाहिए तो जैसे ये वाला एंड वाला पार्ट इसका वाइट है ठ प्राउन कलर का होता है लेकिन इसका जो सिर होता है सिर वाला जो हिस्सा होता है सिर वाला जो पार्ट होता है उसका कलर ब्लैक होता है काला होता है ठीक है तो आगे बढ़ते हैं बुलबुल उंची आवाज में बोलती है तो जो बुलबुल होती है उसकी एक और खास बात होती है कि वो उंची आवाज में बोलती है बुलबुल को हम लोगों से कोई डर नहीं लगता तो बुलबुल को इनसानों से कोई भी डर नहीं लगता हम लोग का मतलब यहां पे कौन है हमारे जैसे यानि इनसान तो जो बुलबुल होती है उसको इनसानों से आदमियों से कोई भी जिसके सिर पर काले रंग का कलगी हो उसे सिपाही बुलबुल कहते हैं तो बेटा अगर आप देखो तो बुलबुल जो होती है उसको तो हमने आइडेंटिफाइ कर लिया लेकिन कुछ बुलबुल ऐसी भी होती है जिसके सिर पर जो है आपको कलगी जैसे कुछ देखेगा काल का पंक लगा रहता है ना उनके मुकट पर तो वो मुकट के ओपर जो मोर का पंक है वो उनकी कलगी है ठीक है तो ऐसे ही जो कलगी होती है वो टोपी पर या फिर मुकट पर जो है सुन्दर सा पंक की तरहे गुच्छे पर पंकों का गुच्छा जो है वो लगा रहता है तो उस को हम क्या कहते हैं कलगी ठीक है तो कलगी क्या हुई आप सबको समझ आया कि जो टोपी होती है टोपी पर जो पंक जैसा कुछ गुछा सा लगा रहता है जिससे टोपी की सुन्दरता बढ़ जाती है उसको हम कलगी कहते है ठीक है टोपी के ऊपर या पगड़ी के ऊपर ठीक है कपड़े की जो पगड़ी होती है कपड़े की पगड़ी बनी होती है इस तरीके से है न और उसके ऊपर यहाँ पर ऐसे कुछ जो है कलगी लगी रहती ह ठीक है तो वो कलगी होती है उसे हम सिपाही बुलबुल कहते हैं तो ऐसा कोई भी बुलबुल जिसके सिर्व पर काले रंग की ऐसे कोई भी जो है कलगी लगी हो ठीक है उसको हम क्या कहेंगे सिपाही बुलबुल ठीक है पहचान होती है सिपाही बुलबुल की क्या पहचान हो कि उसके सिर पर काले रंग की कलगी होती है आपको यहां पर यह वाली बुलबुल नजर आ रही है इस बुलबुल को अगर आप देखोगे तो इस बुलबुल के सिर पर जो है यह काले रंग का कुछ लगा हुआ है न तो यह काले रंग की कलगी है ठीक है तो इसलिए हम इसको क आप बोलेंगे सिपाही बुल बुल तो क्या पहचान है सिपाही बुल बुल की वो बुल बुल जिसके सिर पर काले रंग की कलगी लगी हो ओके यहाँ पर भी आपको दिखाए दे रहा है कि जो बुलबुल है उसके सिर्व पर जो है इस तरीके से जो है कुछ कलगी के जैसा लगा हुआ है तो यानि कि यह जो है सिपाही बुलबुल है ऐसे ही इस वाली बुलबुल के सिर्व भी लगा हुआ है ठीक है तो अगर आप ध्या सब्सक्राइल देखो जैसे हम इस वाली बॉल-भॉल का एक ज्याम्पल ले ले तो इसके अंदर हमें क्या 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 गुन मे ला कि इसका पूछ के निच वाला हिस्सा होता है वह रे रeड है कौर सबसे एंड वाला पार्ट होता है वह से वॉईट है इसकी बॉड़ी का कलर ब बुलबुल पीपल या बर्गत के पेड़ पर कीड़े ढूंड कर खाती है तो जो बुलबुल होती है वो क्या खाती है वो पीपल के पेड़ पर या फिर बर्गत के पेड़ पर ठीक है बर्गत जिसको हम बैनियन ट्री भी कहते हैं इंग्लिश में तो बर्गत या पीपल के प जो होती है वो हमारी तरह सबजियां फल ये सब भी खाती है अम्रूद के बगीचे या मटर के खेत पर बुल-बुल काफी जोर से हमला करती है तो इसका मतलब क्या हुआ कि अम्रूद के बगीचे पर या मटर के खेत पर बुल-बुल जो है बहुत जोर से काफी जोर से काफी हमला करती है यानि उस पर जो है जपट जाती है जहां कहीं भी अगर उसको अमरूद का जो है बगीचा दिखे या मटर का उसको खेद दिखे उसको इतने पसंद है अमरूद और मतर कि वो बस जो है उस पर अटाक कर देती है उस पर हमला कर देती है हमला करना यानि कि अटाक कर देना ठीक है तो बुलबुल उस पर एकदम से जाकर क्या कर देती है अटाक क्यों करती है क्यों करती है क्योंकि उसको वो बहुत पसंद है उसको बस जैसे आप लो पागती हुई उड़ती हुई उसके पास आती और उस पर एक्दम से जो है अटेक कर देती है उसको खाने की लिए है ना ऐसे ही जो पक्षी होते हैं ठीक है जैसे बुल-बुल ठीक है उनका जो घर होता है उनके घर को पहली बाद तो उनके घर को हम क्या कहते हैं पक्षियों के घर को हम घौसला कहते हैं यानि पक्षी जहां पर रहते हैं उसको हम कहते हैं घौसला और पक्षी अपना घौसल होता है वो सूखी हुई घास या फिर जो सूखे हुए छोटे-छोटे पौधे होते हैं उनकी जो पतियां होती है ठीक है या फिर पतली-पतली पौधों की जड़े होती है उनसे जो है वो अपना घौसला बनाती है घौसला आप सबने देखा होगा वो इस तरीके से दिखता ह ठीक है और वो जो है इस तरीके से पतली पतली जो सुकी हुई घास होती है या पेडों की जड़े होती है उनसे बना हुआ रहता है घॉंसला अंदर से एक सुन्दर कटोरे जैसे दिखता है तो घॉंसले को अगर तुम अंदर से देखो तो ऐसे लगेगा जैसे कटोरा हो ठीक है जैसे कटोरा क्या होता है जैसे प्याला होता है जैसे मैंने ये शेप बनाई है है ना घर में आप सब्जी तो ten जीहिता है इसकी भी भिलकुल कटोरे जैसी शैफ दिख रही है जो मैंने इस गौंसला बनाया है इसकी शैफ कैसी है निए जो कटोरे जैसी तो यह जो गौंसला है यह भी अंदर से एक सुंदर से beautiful से कटोरे के जैसा दिखता है बुलबुल एक बार में दो या तीन अंडे देती है तो अब अगर हम बात करें बुलबुल कितने अंडे देती है तो बुलबुल जो होती है वो एक बार में दो या फिर तीन अंडे अंडे यानि एक्स ठीक है वो एक बार में दो या तीन अंडे देती है और अंडो से फिर क्या निकलते हैं अंडो से जो बुल-बुल होती है उनके बच्चे निकलते हैं तो जो भी पक्षियां जो है वो अंडे देते हैं तो अंडो से फिर क्या होता है अंडो में से बाद में जो जब वो पक जाते हैं है जो जाते हैं तो उनमें से जो है उनके बच्चे ठीक है यानि जो छोटे पक्षी होते हैं वो निकलते हैं ठीक है तो बुलबुल जो होती है वो एक बार में कितने अंडे दे रही है दो या फिर तीन अंडे उसके अंडे हलके गुलाबी रंगे हो तुम उन्हें ध्यान से देखो तो तुम्हें उन पर कुछ लाल कुछ भूरी और कुछ बैंगनी बिंद्या दिखाई देंगी ठीक है तो ये जो है अगर बुलबुल का अंडा है पुलबुल का अंडा कैसे कलर का होता है पिंक कलर का होता है तो अगर उस अंडे को तुम ध्य तो उस पर तुम्हें इस तरीके से कुछ धब्बे दिखाए देंगे और यह जो धब्बे होते हैं इन में से कुछ धब्बे तो लाल यानी रेड कलर के होते हैं कुछ भूरी यानी जो मिट्टी का कलर होता है यानी ब्राउन जो कलर होता है कुछ वैसे रंके दिखेंगे और क बिंदियां सी जो है जैसे मैंने भी बनाई इस थरीके से बिंदिया एंकलर की आपको देखने को मिलेंगी ठीक है तो बच्चो इस तरीके से हम जो है बुल-bule की पहचान कर सकते हैं तो हमने आज पाट के अंदर बुल बुल के बारे में जानकारी हासल करी वो कैसे दिखती है कैसे आप उसकी पहचान कर सकते हो वो क्या खाती है ठीक है उसका घौसला जो है किस चीज का बना हुआ होता है कितने अंडे वो देती है अंडे जो है कैसे दिखते हैं आप कैसे पहचान करोगे कि ये जो अंडा है ये बुलबुल का अंडा है ठीक है तो आपको जो है इस पाट के अंदर ये सब जानकारी बुलबुल के बारे में मिली है तो अब जब आप कभी भी अगली बार किसी पक्षी को देखो तो पहचानने की कोशश करना कि ये कौन पक्षी है हो सकता है उनमें से कोई बुलबुल ही हो है ना फिर जब आप पहचान पाओगे उसको कि वो बुलबुल है तो आपको बहुत अच्छा लगे का रहे वा मैंने तो लेसन में पढ़ा था और इसमें जो है बिल्कुल वैसी ही जानकारी है जैसा कि मैंने बुलबुल को देखा तो अब हम इस पार्ट में आए हुए कुछ डिफिकल्ट जो शब्द हैं उनको देख लेते हैं पहला है सरल सरल का मतलब होता है आसान यानी इजी अगला है सिरा सिरा मैंने आपका बताया था जो बिल्कुल एंड वाला पार्ट होता है जो अंतिम जो भाग होता है किसी भी चीज़ का उसको हम कहते हैं सिरा ठीक है? अगला है भूरा भूरा होता है मिट्टी के रंग का यानि ब्राउन कलर का कलगी तो कलगी क्या होती है? क्यों कुछ पक्षियों के सिरुपर जो लगे हुवे सुन्दर पंख या उनका गुच्छा होता है ठीक है? तो उसको हम जो है क्या कहते हैं कलगी घौसला घौसला क्या होता है? घौसला होता है सूखी घास से बना हुआ पक्षियों का घर अगला है बुनना बुनने का मतलब होता है बनाना ठीक है? यहाँ पर जैसे उनने बोला है कि पक्षी या जो ये बुलबुल है ये अपना घौसला जो है सूखी घास से बुनती है यानि कि सूखी हुई जो घास होती है उससे वो अपना घौसला बनाती है तो बुनना का मतलब बनाना अगला है भुरी भुरी का मतलब होता है जो ब्राउन कलर का होता है जैसा मिट्टी आपके सामने उन पक्षियों में से एक पक्षिय अगर बुल-बुल होगी तो आप उसको पहचान पेड़ेगे